नमस्कार, Vindhya Times में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर हुए DOPAHAR TAK की दो बड़ी खबरों के साथ। बात कर लेते हैं पहली खबर की, जहां मणिपुर में मैतेई आरक्षण विवाद को लेकर हिंसा भड़की हुई है। मणिपुर में कई राज्यों के बच्चे फंसे हुए हैं, इनमें Madhya Pradesh के भी 21 छात्र शामिल हैं। सभी राज्य स्पेशल रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर अपने लोगों को बाहर निकालने का प्रयास कर रहे हैं। Madhya Pradesh के 21 छात्रों ने भी राज्य के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से उन्हें मणिपुर से बाहर निकालने की अपील की है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भी मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह से चर्चा की है। मणिपुर में मैतेई विवाद छिड़ा हुआ है। इस विवाद के बीच Madhya Pradesh के 21 छात्र यहां फंस कर रह गए हैं। इन छात्रों में दो ग्वालियर, एक शिवपुरी और करैरा का छात्र भी शामिल है। मणिपुर में महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड की सरकारों ने विशेष विमान के जरिए अपने राज्यों के बच्चों को निकालने का काम शुरू कर दिया है। सिक्किम ने 128 तो महाराष्ट्र सरकार ने अब तक 22 छात्रों को मणिपुर से निकाल लिया है। अब तक यहां से 23,000 से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू कर सेना राहत कैंप में भेज चुकी है। मणिपुर में विवाद के बीच फंसे छात्रों के अनुसार वहां हालात बहुत डरावने बने हुए हैं। करैरा निवासी मनोज पाल ने बताया कि हॉस्टल से 100 से 200 मीटर की दूरी पर ही धमाके और गोलीबारी हो रही है। ग्वालियर के छात्र ने बताया कि यूनिवर्सिटी के पास सिटी में भी 40 से 50 मीटर की दूरी पर गाड़ियों में आग लगा दी गई है। गोलियां चल रही हैं, बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है। मणिपुर में करीब 26 प्रदेशों के बच्चे हैं। कुछ राज्यों की सरकार द्वारा अपने यहाँ के बच्चों को यहाँ से निकाल लिया गया है। Madhya Pradesh सरकार भी मदद करे। मणिपुर में हिंसा के बीच ग्वालियर और शिवपुरी के बच्चे भी फंसे हुए हैं। ग्वालियर के बच्चों के परिजनों ने केंद्रीय उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से गुहार लगाई है कि उनके बच्चों को सकुशल बाहर निकालने के प्रयास किए जाएं। बता दें, कुछ दिनों पहले सूडान में भी युद्ध के हालात निर्मित हो गए थे। सूडान में भी बैरागढ़ के व्यवसायी फंस गए थे। परिजनों द्वारा सीएम शिवराज सिंह चौहान से अपील की गई थी, जिसके बाद सूडान के व्यापारी को सकुशल भारत लाया गया। बात कर लेते हैं DOPAHAR TAK की दूसरी बड़ी खबर की, जहां Madhya Pradesh के जबलपुर में कांग्रेस नेताओं ने यहां अपने पार्टी कार्यालय में कथित तोड़फोड़ के विरोध में रविवार को मौन जुलूस निकाला। पार्टी ने तोड़फोड़ के लिए बजरंग दल को जिम्मेदार ठहराया है। कांग्रेस के एक पदाधिकारी ने बताया कि पार्टी नेताओं ने घटना के विरोध में शहीद स्मारक से मौन जुलूस निकाला, जो टाउन हॉल में महात्मा गांधी की प्रतिमा के समक्ष धरना प्रदर्शन के साथ संपन्न हुआ। जबलपुर के महापौर एवं शहर कांग्रेस अध्यक्ष जगत बहादुर सिंह ने पीटीआई भाषा से कहा, कांग्रेसी गांधीवादी हैं, हम उनके कार्यालय में घुसने वाले नहीं हैं। हम तब तक शांतिपूर्ण प्रदर्शन करेंगे जब तक बजरंग दल के 200 से अधिक लोगों को गिरफ्तार नहीं किया जाता। इनमें से कुछ हिस्ट्री शीटर भी हैं।
वहीं कांग्रेस ने कोतवाली और लार्डगंज थाने के दो पुलिस निरीक्षकों के खिलाफ भी कार्यवाही की मांग की है। इन पुलिस निरीक्षकों को बजरंग दल के प्रदर्शन स्थल पर तैनात किया गया था, लेकिन वे अनुपस्थित थे।